Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेके आई हूँ स्कैल्प के बारे में। स्कैल्प के बारे में ज़्यादा कुछ हमें पता मतलब स्कैल्प हमारा बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, कहने का मतलब ये था। बहुत ही छोटा छोटा टॉपिक है ये और बहुत ज़्यादा कंसेप्चुअल भी नहीं है। तो मैं इसको आपको इसी वीडियो के साथ साथ ही याद करवा दूँगी, ऐसा मैं कंसेप्ट आपका क्लियर करवा दूँगी। देखो, तो ये सॉफ्ट टिश्यूज है एक्चुअली में कवरिंग का the cranial vault. Cranial vault हमारा वो स्कल के ऊपर वाला हिस्सा होता है, तो ये क्रेनियल वॉल्ट को कवर कर रहा होता है ये सॉफ्ट टिश्यूज से, ठीक है। इसका एक्सटेंट क्या है, ये सुप्रा ऑर्बिटल मार्जिन मीन्स हमारा ऑर्बिट जो होता है जिसमें आइज़ रहती हैं उसके ऊपर वाला हिस्सा जो अपना सुप्रा ऑर्बिटल मार्जिन हुआ, ठीक है, वहाँ से निकलता है वो और वो पीछे तक जाता है हमना एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबरेंस या सुपीरियर न्यूकल लाइन्स तक जाता है और साइड में हमारा अपना होता है सुपीरियर टेम्पोरल लाइन्स। अगर इसको मैं फिगर दिखाऊँ तो ऐसा पीछे में अपना एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबरेंस है, यहाँ पे सुप्रा ऑर्बिटल मार्जिन मीन्स यहाँ पे ऑर्बिट होगी तो इसके ऊपर वाला मार्जिन एंड ये अपना सुपीरियर टेम्पोरल लाइन्स, तो ये पूरा अपना एक्सटेंट ऑफ स्कैल्प है, ठीक है। स्कैल्प का जो स्ट्रक्चर होता है इसमें पांच लेयर्स होते हैं। स्कैल्प नाम से ही रिलेटेड है। स्किन होता है, connective tissue, aponeurosis, loose areolar tissue and pericranium, जिसमें कनेक्टिव टिश्यू एक्चुअली में होता है सुपरफिशियल फेशिया और एपोन्यूरोसिस होता है हमारा deep fascia, skin, superficial fascia and then deep fascia. ये इसका पूरा नाम है एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस या गेलिया एपोन्यूरोटिका। फिर आता है लूज एरियोलर टिश्यू और लास्ट में अपना आता है पेरिक्रेनियम। तो फर्स्ट जो तीन लेयर्स है वो एक दूसरे से कनेक्टेड रहती हैं और एक यूनिट के जैसा एक्ट करती है जिसको हम लोग बोलते हैं सर्जिकल लेयर्स या स्कैल्प प्रॉपर। अब देखो, हम लोग एक एक करके सारे यूनिट्स के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला अपना स्किन है, तो स्किन अपना ठीक होता है, हेयरी होता है, फोरहेड में ऑब्वियसली हेयर नहीं होगा। ब्लड सप्लाई हमारा रिच होता है, स्वेट सेबेशियस ग्लैंड्स बहुत सारे होते हैं। सुपरफिशियल फेशिया क्या होता है, फाइब्रस होता है, डेंस होता है, सेंटर पे ज़्यादा होता है, पेरीफेरी में उसकी जो डेंसिटी होती है वो कम होती है, ठीक है। मतलब ये फाइब्रस और डेंस होता है बेसिकली। ये स्किन और एपोन्यूरोसिस के बीच में आता है तो दोनों को कनेक्ट करता है। Medium of passage of vessels and nerves to skin, मतलब स्किन तक वेसल्स या नर्व्स इसी के द्वारा पहुँचता है। इसमें बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं, जैसे मैं यहाँ पे दिखाऊँ इस डायग्राम में, ये स्किन विद हेयर दिखाया हुआ है। फिर ये सुपरफिशियल फेशिया दिखाया गया है जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे क्या है ब्लड वेसल्स है जो, और यहीं से वो क्या करेंगे, ब्लड वेसल्स क्या करेंगे, स्किन तक पहुँचेंगे, नर्व्स स्किन तक पहुँचेंगे। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, resist the contraction of blood vessels in lacerating wounds result in profuse bleeding. हमारा नॉर्मल केस में क्या होता है, कहीं और कट लगती है तो वो बहुत जल्दी ही स्टॉप हो जाता है उसका ब्लीडिंग, लेकिन यहाँ पे अगर ब्लीडिंग अगर कट लगेगी तो बहुत देर से वो स्टॉप होगा। क्यों? क्योंकि क्योंकि यहाँ पे क्या है ना कि जब आपके ब्लड वेसल्स है वो कंट्रैक्ट ही नहीं कर पाएंगे, वो अपना वो मैकेनिज्म ही ऑपरेट अच्छे से नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फॉर्मली अटैच्ड होता है, तो वो ब्लड वेसल्स को कंट्रैक्ट ही नहीं करने देगा। इसकी वजह से हमारी प्रोफ्यूज़ ब्लीडिंग होने लगती है अगर हमारा कोई चोट लगा हो सर पे तो, ठीक है। एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस, ये हमारा डीप फेशिया स्कैल्प का, ये पेरिक्रेनियम में मूव कर सकता है, ठीक है। तो इसका जो एंटीरियर है वो फ्रंटेलिस का इंसर्शन होता है, पोस्टीरियर ऑसिपिटलिस का इंसर्शन होता है और साइड में side of skin of forehead होता है। तो तुम खुद ही देखो ना कि हमारे एंटीरियर रीजन में फ्रंटेलिस आता है, पीछे में ऑसिपिटलिस आता है, तो फ्रंटेलिस का इंसर्शन होगा एंटीरियर, पोस्टीरियर में ऑसिपिटलिस का इंसर्शन होगा और साइड में हमारा फोरहेड का स्किन होगा, ठीक है।
तो फ्रंटेलिस और ऑसिपिटलिस के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना है। फ्रंटेलिस लॉन्ग या वाइड मसल होती है, यूनाइटेड होती है, दोनों फ्रंटेलिस यूनाइटेड होती है। ओरिजिन क्या होती है? स्किन ऑफ फोरहेड, ये स्किन से निकलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बोनी अटैचमेंट ओरिजिन नहीं होता। और supplied by temporal branch of facial nerve. Occipital क्या होता है कि वो शॉर्ट होता है और दोनों ऑसिपिटल सेपरेट सेपरेट होता है, मैं अभी डायग्राम में दिखाऊंगी। ओरिजिन इसका क्या होता है? सुपीरियर न्यूकल लाइन्स होते हैं और supplied by posterior auricular branch of facial nerve. तो ये हम लोग ने क्या पढ़ा एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस के बारे में। देखो तो इसमें एक ऑसिपिटो फ्रंटेलिस मसल है जिसके बारे में अभी बता रही थी मैं, जिसमें ऑसिपिटल मसल आएगी और फ्रंटल मसल, तो फ्रंटेलिस आएगी। तो इसकी ओरिजिन जो है ऑसिपिटल की जो दो होती है ना ऑसिपिटल, मैंने बताया सेपरेट होती है वो, वो उसकी ओरिजिन होती है हाईएस्ट न्यूकल लाइंस, और फ्रंटल जो एक होता है उसका ओरिजिन होता है स्किन। इसमें कोई भी बोनी अटैचमेंट ओरिजिन नहीं होता। इंसर्शन हमारी एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस है जिसके बारे में अभी हम पढ़ रहे हैं। और एक्शंस हमारा क्या है? Raise the eyebrows and horizontal wrinkles in skin of forehead. तो पहले ये डायग्राम देखो, ये वाला डायग्राम, इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, ऊपर से देख रहे हैं स्कल को, ठीक है। यहाँ पे हमारी ऑर्बिट आएगी, यहाँ पे हमारे आंखें आएंगी, ठीक है, अगर आगे से देखोगे तो, क्योंकि यहाँ पे ये लिखा हुआ है ऑर्बिकुलरिस ऑक्यूलाई, जो आंखों के सराउंडिंग में मसल होती है, ठीक है, सर्कुलर वाली। ये वाली हमने फ्रंटेलिस देखी जो यूनाइटेड है एक तरह से, और यहाँ पे जो है पीछे में, पीछे पोस्टीरियर व्यू में, पोस्टीरियर साइड में हमारी ऑसिपिटलिस की अलग अलग सेपरेट मसल्स दिख रही है, राइट। और यहाँ पे हमारे एक्सटर्नल ऑसिपिटल प्रोट्यूबरेंस है जो हम ऊपर से देख रहे हैं पीछे की तरफ, ठीक है। और ये सुपीरियर न्यूकल लाइन्स है और ये हाईएस्ट न्यूकल लाइन्स है। ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, थोड़ा बहुत का डिफरेंस होता है, आप देख ही सकते हो इस डायग्राम में भी। और यही हाईएस्ट न्यूकल लाइन से ये ऑसिपिटल का क्या होता है, ओरिजिन होता है। और दोनों कहाँ पे जाके इंसर्ट करती है, एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस, जो ये वाला पूरा एरिया ही एक्चुअली में दिखाया हुआ है, ठीक है। ये हो गया। अ, तो ये हमने पढ़ा दिया एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस के बारे में। अब आप आ जाओ लूज एरियोलर टिश्यू के बारे में। लूज एरियोलर टिश्यू भी का जो एक्सटेंड होगा वो कहाँ से कहाँ तक होगा, ये भी आईलिड से निकलेगी। हमारा सुपीरियर ऑर्बिटल मार्जिन था ना, तो ये थोड़ा सा नीचे आईलिड से निकलेगी, पोस्टीरियर में आपका सुपीरियर न्यूकल लाइंस तक जाएगी और साइड में सब टेम्पोरल लाइंस तक, ठीक है। ये क्या करती है, इसका काम क्या है कि इमिशियरी वेंस को पैसेज देती है। अब ये इमिशियरी वेंस क्या होती है, इमिशियरी वेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आपको पता होना चाहिए कि ये एक्स्ट्रा क्रेनियल वेंस को इंट्राक्रेनियल वेनस साइनस से जोड़ के रखता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, ये तुमको इस डायग्राम में समझ में आएगा। देखो ये हमारे कुछ इंटीरियर व्यू है ना, हम ये, ये तो हमारा बाहर का व्यू है जहाँ पे हमारा स्किन और हेयर्स दिख रहे हैं। यहाँ पे हमारा क्या है, ये ड्यूरामेटर दिख रहा है, तो ये हमारा वेनस ड्यूरल वेनस साइनस है। तो ये हमारा इंटरक्रेनियल है, मतलब इंट्राक्रेनियल है। और अब इसको बाहर तक कनेक्ट करने वाला, मतलब कहाँ तक, कहाँ तक कनेक्ट कर रहा है ये, स्किन तक एकदम वहाँ तक कनेक्ट करने कौन कर रहा है इसको, इमिशरी वेंस। तो इमिशरी वेंस इसको कनेक्ट कर रहा है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और ये इमिशरी वेंस कहाँ से गुजर रही है, ये लूज एरियोलर टिश्यू से भी तो गुजर रही है, तो वही चीज़ यहाँ पे बताया गया है, ठीक है, कि पैसेज देता है इमिशरी वेंस को जो कनेक्ट करती है एक्स्ट्रा क्रेनियल वेंस को इंट्राक्रेनियल वेनस साइनस से। यहाँ पे आपको पता है ना, यहाँ पे भी वेंस होगी, ब्लड वेसल्स थे, और उसको इंट्राक्रेनियल वेनस साइनस से कनेक्ट करता है। तो यहाँ से प्रॉब्लम क्या हो जाती है ना कि बाहर में अगर कोई इन्फेक्शन हुआ है तो वो इंट्राक्रेनियल तक पहुँच सकता है इस इमिशरी वेंस के द्वारा, ठीक है, ये प्रॉब्लम हो जाती है यहाँ पे। Allows movement of first three layers of skull, obviously मैंने अभी बताया लूज एरियोलर टिश्यू है, इसी की वजह से पूरा जो तीन लेयर है जो यूनिट के जैसा एक्ट कर रहा था वो क्या कर सकता है, पेरिक्रेनियम में मूव कर सकता है, ठीक है, हल्का फुल्का मूवमेंट हो जाता है उसका। It is the plane of separation scalping injuries, ठीक है, यहाँ से हम लोग स्कैल्पिंग, स्कैल्पिंग इंजरीज को, अ, ठीक करने के लिए प्लेन ऑफ सेपरेशन माना जाता है। अब पेरिक्रेनियम सबसे लास्ट लेयर हमारा लूजली अटैच्ड होता है सरफेस ऑफ बोन से, और ये फॉर्म अटैच्ड होता है सूचर्स में, ये इंपॉर्टेंट दो, ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसके। ये एक तरह से पेरियोस्टियम है क्योंकि एक, एक किसको कवर कर रहा है, स्कल को कवर कर रहा है, मीन्स एक बोन को कवर कर रहा है, ठीक है। अब आ जाओ सुपरफिशियल टेम्पोरल रीजन में, जो एक्चुअली हम लोग स्कैल्प के साथ ही रीड करते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। एरिया होता है ये बिटवीन सुपीरियर टेम्पोरल लाइंस, जो मैंने अभी डायग्राम में दिखाया था स्टार्टिंग में, और जाइगोमेटिक आर्च। तो जाइगोमेटिक आर्च कहाँ होता है, एक्चुअली में यहाँ पे डायग्राम नहीं होगा बट ठीक है मैं इधर दिखा दूँ, इधर कहीं होता है जाइगोमेटिक आर्च, ठीक है, वो आपको फील हो जाएगा अगर अपना अपने स्किन में फील करना चाहो तो। तो यहाँ ये सुपीरियर टेम्पोरल लाइन से जाइगोमेटिक आर्च के बीच वाला जो रीजन है ना, ये हमारा कौन सा रीजन हो जाता है, सुपरफिशियल टेम्पोरल रीजन। इसमें छह लेयर्स होते हैं, skin, superficial fascia, epicranial aponeurosis, जो मैंने अभी बताया कि डीप, अ, फेशिया होता है, लेकिन ये वाला यहाँ पे डीप फेशिया का काम नहीं कर रहा है, ये एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस का एक्सटेंशन यहाँ पे गया हुआ है, जो कि तुम्हारा ओरिजिन देगा एक्सट्रिंसिक मसल्स ऑफ ऑरिकल। यहाँ पे ऑरिकल होगी तो ऑब्वियसली ऑरिकल मतलब कान के पास, तो वो चीज़ तुम्हारा वहाँ पे एक्सट्रिंसिक मसल्स ऑफ ऑरिकल का ओरिजिन देता है, ठीक है। एपिक्रेनियल एपोन्यूरोसिस जो स्कल से आ रहा है उसका एक्सटेंशन गया है इसमें। टेम्पोरल फेशिया जो एक तरह का इसका डीप फेशिया हो गया, टेम्पोरल, टेम्पोरेलिस मसल और पेरिक्रेनियम, ठीक है। अब आ जाओ आर्टेरियल सप्लाई स्कैल्प और सुपरफिशियल टेम्पोरल रीजन का। तो आर्टेरियल सप्लाई में हमें क्या देखना है कि ऑरिकल में, आ, कान के आगे और उसके पीछे, तो ऑरिकल के आगे जो तुम्हारा है सुप्रा ट्रॉक्लियर, सुप्रा ऑर्बिटल और सुपरफिशियल टेम्पोरल आर्टरीज। तो ये जो सुप्रा ट्रॉक्लियर सुप्रा ऑर्बिटल है ना, ये हमारी ऑप्थेल्मिक आर्टरी की ब्रांच है, और ये ऑप्थेल्मिक आर्टरी एक्चुअली में इंटरनल कैरोटिड आर्टरी की ब्रांच है। ये आपको रटना पड़ेगा, मैं डायग्राम में दिखा दूंगी अभी फिलहाल तो। और superficial temporal arteries external carotid artery की ब्रांच है। और देखो तो यहाँ पे ये डायग्राम बहुत अच्छे से दिखाया गया है कि यह तुम्हारा ये ऊपर से हम लोग ये अभी भी ऊपर से देख रहे हैं, देखो यहाँ पर छोटा सा नाक भी दिखाया हुआ है, तो ये ऊपर से दिख रहे हैं हम लोग, ये अपना सुप्रा ट्रॉक्लियर आर्टरी है, सुप्रा ऑर्बिटल, ये एक, एक तरह से आंख के ऊपर से निकल रहा है तो सुप्रा ऑर्बिटल आर्टरी है, ठीक है। ये दोनों ब्रांचेस है किसका, ऑप्थेल्मिक आर्टरी का, जो इंटरनल कैरोटिड आर्टरी का ब्रांच है। और यहाँ पे देखो ये सुपरफिशियल टेम्पोरल आर्टरी, तीनों के तीनों क्या है, और ऑरिकल के आगे हैं, right, in front of auricle. Behind the auricle कौन कौन सी आती है, पोस्टीरियर ऑरिकुलर और ऑसिपिटल या टॉर्चुरस आर्टरी। तो यहाँ पीछे में देखो तो एक पोस्टीरियर ऑरिकुलर नाम में ही छुपा है, पोस्टीरियर ऑरिकुलर और ऑरिकल के पीछे, और ऑसिपिटल ऑब्वियसली पीछे होगी तो ऑसिपिटल आर्टरी आती है जो थोड़ी सी टॉर्चुरस होती है, घूमी घूमी होती है, दिख रहा है। तो इस टॉर्चुरस का मतलब होता है घूमा, मतलब थोड़ा सा स्पाइरल टाइप्स, ठीक है। ये हो गया, ये अपना ब्रांच है एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की, दोनों के दोनों हमारे एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी की ब्रांच है। मीन्स इंटरनल की सिर्फ दो ब्रांचेस है, ये अपनी सुप्रा ट्रॉक्लियर और सुप्रा ऑर्बिटल, ठीक है।
और external internal carotid artery temple के अराउंड एनास्टोमोस करती है, जिसके बारे में बाद में लेटर पढ़ेंगे ही। वेनस ड्रेनेज देख लो, वेनस ड्रेनेज भी सेम ही सेम जैसा ही होता है। सुप्रा ट्रॉक्लियर इसमें भी होती है, सुप्रा ऑर्बिटल वेंस होती है, वो दोनों मिलकर बनाती है एंगुलर वेंस, और जो कंटिन्यू होती है फेशियल वेंस में। इसका मतलब क्या हुआ, ये डायग्राम में बहुत अच्छे से समझाया गया है। ये सुप्रा कौन सी ये वाली वेन है, ये अपनी सुप्रा ट्रॉक्लियर है, ये अपनी सुप्रा ऑर्बिटल है, दोनों मिलके यहाँ पे एंगल जैसा बना रहा है, तो एक तरह के एंगुलर वेन बना रहा है, और ये यही एंगुलर वेन आगे जाके क्या बना रहा है, फेशियल वेन बना रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या है, सुपरफिशियल टेम्पोरल वेन हमने देखा था, वो पैरोटिड ग्लैंड में जाके घुसेगी और मैक्सिलरी वेन के साथ मिलके बनाएगी रेट्रोमैंडिबुलर वेन, ठीक है, मैंडिबल के पीछे जाएगा जो। तो यहाँ देखो ये अपने सुपरफिशियल टेम्पोरल, क्योंकि ऑरिकल के आगे होगा ना सुपरफिशियल टेम्पोरल हमने पढ़ा था, ऑर्बिट के पास हमारा सुप्रा ट्रॉक्लियर और सुप्रा ऑर्बिटल होता है, और ये हमारा ऑरिकल के आगे हमारा सुपरफिशियल टेम्पोरल वेन आर्टरी होती है, तो वेन भी उधर ही होगी, और इधर से आ रही है अपनी मैक्सिलरी वेन, दिख रहा है मैक्सिलरी वेन, ये दोनों मिल करके क्या बना रहा है, रेट्रोमेंडिबुलर वेन। तो ये जो रेट्रोमेंडिबुलर वेन है उसका आगे जाके दो डिवीजन हो जाता है, वो हम लोग देख रहे हैं, आगे जाके दो डिवीजन हो जाता है, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर। जो एंटीरियर डिवीजन होता है वो फेशियल वेन के साथ मिलकर के कॉमन फेशियल वेन बना लेता है। देखो यहाँ पे ये एंटीरियर डिवीजन है, ये फेशियल वेन इधर से आ रही थी, दोनों मिल करके इधर कौन सी वेन बना दी, कॉमन फेशियल वेन, और ये कहाँ पे ड्रेन हो रही है, इंटरनल जुगुलर वेन में, ठीक है। ये डायग्राम में सब एक्सप्लेन्ड है, drain into internal jugular vein. और पोस्टीरियर डिवीजन कहाँ पे, पोस्टीरियर ऑरिकुलर वेन के साथ मिलकर बनाएगी एक्सटर्नल जुगुलर वेन, ठीक है। यहाँ पे ये ड्रेन नहीं हो रही एक्सटर्नल जुगुलर में, ये बना रही है एक्सटर्नल जुगुलर, ये डिफरेंस है, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना, ठीक है। तो ये पोस्टीरियर डिवीजन है और यहाँ से कौन सी, ऑब्वियसली ऑरिकल के पीछे से कौन सी आ रही होगी, पोस्टीरियर ऑरिकुलर वेन आ रही होगी, ये दोनों मिलकर कौन सा बना देगा, एक्सटर्नल जुगुलर वेन, ये बनाएगा ना कि उस पर ड्रेन होगा। ड्रेन किस में होगा, सब क्लेवियन में। तो ये देख लेना, यहाँ पे इंटरनल जुगुलर, यहाँ पे एक्सटर्नल जुगुलर, तो थोड़ा सा तुम ऐसे दिमाग में रखोगे ना तो याद रहेगी चीज़ें, ठीक है। तो ये समझ में आ गया। अब देखो ये यहाँ पे और क्या दिखाना था मुझे, occipital vein terminate in occipital venous plexus and emissary veins. Emissary veins important है। इमिशरी वेन्स क्या करती है, प्रेशर को इक्वलाइज करती है। ये वाल्वलेस वेन होती है, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एमसीक्यू में पूछ सकता है कि इसमें वाल्व नहीं होता, ठीक है। इसके वाल्व ना होने की वजह से एक और प्रॉब्लम आती है, वो जो आगे पढ़ेंगे हम लोग। वैसे भी पैराइटल इमिशरी वेन्स होते हैं, मैस्टॉइड इमिशरी वेन्स होते हैं, वैसे इसके बारे में डिटेल होगा। ये पास होता है पैराइटल फोरामेन से इंटर सुपेरियर सजाइटल साइनस, और ये पास होता है मैस्टॉइड फोरामेन से इंटर सिग्मोइड साइनस, ठीक है। फिर डिप्लोइक वेन्स भी होती है जो कैंसलस बोन से निकलती है, between two tables of skull, skull के दो टेबल्स के बीच में से कैंसलस बोन्स में से निकलती है। ये न्यूली फॉर्म्ड ब्लड सेल्स को सर्कुलेशन में लाती है और ये चार वेन्स होती है ईच साइड। एक्चुअली थोड़ा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन था मैंने लिख दिया, बेसिकली आपको ये वाला डायग्राम याद रहना चाहिए, ये आपको बनाना होगा। लिम्फेटिक ड्रेनेज, लिम्फेटिक ड्रेनेज में देखो कि एंटीरियर जो हमारा स्कैल्प स्कैल्प का पोर्शन है वो उसको प्री ऑरिकुलर मीन्स ऑरिकल के प्री, समझ रहे हो, और पैरोटिड ही उधर होगी तो पैरोटिड लिम्फ नोड्स भी बोलते हैं on surface of parotid gland. और पोस्टीरियर पार्ट ऑफ स्कैल्प को कौन सप्लाई करेगा, पोस्ट ऑरिकुलर मीन्स ऑरिकल के पीछे, कान के पीछे, ठीक है, या फिर मैस्टोइड उधर होगा तो ऑसिपिटल या फिर ऑसिपिटल लिम्फ नोड्स, ठीक है। अब आ जाओ नर्व सप्लाई में। नर्व जो है टेन नर्व्स होती है इस साइड, हर एक साइड को टेन नर्व सप्लाई करती है, जिसमें पाँच नर्व होती है, जिसमें चार सेंसरी एक मोटर, वो स्कैल्प को एंटर कर रही है इन फ्रंट ऑफ ऑरिकल, आगे से, ऑरिकल मीन्स कान, कान के आगे से एंटर कर रही है। और रिमेनिंग फाइव के जिसमें भी वही फोर सेंसरी वन मोटर है वो बिहाइंड ऑरिकल एंटर कर रही है। अब कौन कौन सी वो है ये पूरे इस टेबल में दिया हुआ है, तो आपको इसको याद करना होगा। और देखो यहाँ पे इसका एक और डायग्राम है ना, ये वाला, इस डायग्राम में भी सब दिखाया हुआ है कि कौन सा क्या है कौन सा नहीं है, तो इसको भी आराम से आप याद कर सकते हो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं। देखो सुप्रा ट्रोक्लियर हमने पढ़ा भी, सुप्रा ऑर्बिटल, जाइगोमेटिको टेम्पोरल नाम में लग रहा है, लेकिन तुम थोड़ा सा देखो ना कि जाइगोमेटिको टेम्पोरल के बीच में कहीं ना कहीं होगा, ऑरिकुलो टेम्पोरल, इस टाइप से आपको इसको याद करना पड़ेगा। फिर टेम्पोरल ब्रांच, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे कंप्लीट होती है, स्कैल्प पूरा कंप्लीट होता है। थोड़ा सा रिमेम्बरिंग वाला टॉपिक है लेकिन याद हो जाएगा, इसमें ज़्यादा कुछ कंसेप्चुअल नहीं था, इसलिए मैंने इसमें कोई थ्री डी इमेज वगैरह दिखाया नहीं। सो आई होप कि आपको ये अच्छा लग रहा होगा, और अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट और शेयर। Thank you.